Hello traders, welcome to price action matter. दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पे काफ़ी बढ़िया से स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक के बारे में देखेंगे एंड मार्केट के मूड को समझेंगे। आज आपने देखा होगा काफ़ी अच्छी आपको एक गिरावट देखने को मिली है एंड कल हम लोगों ने जो लेवल डिस्कस किए थे वहीं से ही कहीं ना कहीं गिरावट हमें देखने को मिली है। इसीलिए दोस्तों मैं साथ ही साथ निफ्टी को भी चेक करता जाता हूँ, ठीक है, क्योंकि दोस्तों कहीं ना कहीं अगर निफ्टी में प्रेशर आता है तो बाकी स्टॉक्स में भी हमें कहीं ना कहीं प्रेशर देखने को मिलता है। एंड अभी जो आप देख रहे हो ग्लोबल सिनारियोज भी उतने ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है एंड अभी अपना इलेक्शंस भी पास आने वाला है, तो काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं मार्केट में, जिसी वजह से आपको एक हाईएस्ट वोलेटिलिटी दिखाई दे रही है। एंड अभी हम लोग सारी चीज़ों को देखेंगे। एंड आप में से दोस्तों जो नए हैं वो ज़रूर से मेरे चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको यहाँ पे डेली टाइमली हम लोग अपडेट्स देते रहते हैं स्टॉक के बारे में। केवल अपडेट ही नहीं देते हैं कि खरीदना क्या है, बट हम लोग साथ ही साथ पूरा आपको एक्सप्लेन करते हैं कि किस तरीके से हमें कब खरीदना है, कब नहीं खरीदना है, क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं किसी भी स्टॉक में। एंड दोस्तों आप में से जिन लोगों ने सब्सक्राइब करके रखा है उनको थैंक यू, क्योंकि दोस्तों अभी हम लोगों ने रिसेंटली 800 सब्सक्राइबर भी कंप्लीट कर लिए हैं एंड दोस्तों इससे काफ़ी मोटिवेशन आता है, तो thank you so much for the support and love. तो दोस्तों अभी हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं अपनी एनालिसिस। देखो सबसे पहले हम लोग निफ्टी देखेंगे एंड निफ्टी में देखो कल मैंने आपको वन आवर टाइम फ्रेम में एक लेवल आपको मार्क करके दिया था। ये लेवल अगर आपने कल का मेरा एनालिसिस नहीं देखा है तो जाके ज़रूर देखना। ये लेवल हम लोगों ने निकाला था two two triple two one four का, ठीक है। तो ये जो लेवल था आप देखोगे एक बस कैंडल थोड़ा सा ऊपर गया, लोगों को ट्रैप किया एंड कोई सॉलिड यहाँ पे कोई क्लोजिंग नहीं थी। इसको हम लोग फिफ्टीन मिनट में आपको दिखाते हैं, ठीक है। आप ये देखो यहाँ पे कोई खास यहाँ पे कोई क्लोजिंग नहीं थी एंड उसी के बाद से ही दोस्तों मार्केट यहाँ से पहले यहाँ पे था, धीरे धीरे ऊपर गया जो हमारा लेवल था एंड उसके बाद में आप देखोगे यहीं पे कंसोलिडेट करके ये यहाँ से सीधे शार्प गिर गया, ठीक है। एंड अगर हम लोग एक ट्रेंड लाइन को भी खींचे तो कुछ इस तरीके से हमें एक ट्रेंड लाइन भी आती हुई दिखाई दे रही है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ से एक अब ये ट्रेंड लाइन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है for the upcoming days. And इधर से देखो अब यहाँ पे काफ़ी अच्छा फॉल आया है एंड अभी हम लोग इसको सीधे वन आवर में ही स्टडी करेंगे। तो आपको यहाँ से देखो ये वाले जो स्विंग थे ये ब्रेक हुए हैं एंड अभी भी दोस्तों एक एक जो लाइन ऑफ डिफेंस है वो क्या है, वो ये जो ब्लैक वाली लाइन आपको दिख रही होगी थिक सी two one eight five eight के जो लेवल्स है। एंड यहाँ पे देखो मूविंग एवरेज भी कहीं ना कहीं अपने पास में आ चुका है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट अभी सपोर्ट है। अभी पूरी तरीके से मैं ये नहीं कहूँगा कि यहाँ से पूरा बियरिश है। जैसे ही अगर ये लेवल का ब्रेक होता है तब दोस्तों यहाँ से आपको एक अच्छी खासी गिरावट देख सकती है। एंड आज के दिन ना ये जो ग्रीन कैंडल बना ये थोड़ा सा कन्फ्यूज़न कह लो या यहाँ पे एक काफ़ी गड़बड़ सा सिनारियो हो गया है इस ग्रीन कैंडल के बनने से, क्योंकि आप देखोगे अगर आप साइकोलॉजी को समझते हो तो मैं आपको दिखाता हूँ। देखो यहाँ से एक डाउन ट्रेंड आया एंड ये एक पुल बैक था। इस पुल बैक के बाद में दोस्तों यहाँ से ये गिरावट आ चुकी है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं ये चीज़ हमारे लिए ख़राब है, तो इस चीज़ को दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को देखना पड़ेगा। एंड तो दोस्तों आपने समझ में आया होगा आपको, यहाँ से ये जो ग्रीन कैंडल है यहाँ से कई नए सेलर्स घुसे थे एंड दोबारा से इसके नीचे आ गया है। तो अगर ये नीचे जाएगा और कल अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो कहीं ना कहीं दोस्तों काफ़ी ये देखो ये स्विंग भी टूटेगा, तो यहाँ पे जिन्होंने एंट्री लिया था उनके भी स्टॉप लॉसेज यहाँ जाएंगे, प्लस आज जो यहाँ पे एंट्री लिए हैं वो भी फंसेंगे। तो यहाँ से एक शार्प सेलिंग हमको देखने को मिल सकती है। एंड दूसरी चीज़ दोस्तों, जिस तरीके से आप देखोगे मिड कैप में भी एक फॉल आया हुआ है, मिड कैप भी कहीं ना कहीं इस ट्रेंड लाइन से ही यहाँ से ये गिरा है एंड यहाँ पे भी सेम वही चीज़ हमें देखने को मिल रही, बट अभी यहाँ पे कुछ ये सपोर्ट्स है। बट यहाँ देखोगे ना आप तो मिड कैप ऑलरेडी ये वन आवर टाइम फ्रेम में मूविंग एवरेज को ब्रेक कर चुका है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अगर कल ये मिड कैप और स्मॉल कैप में अगर गिरावट देखने को मिलती है तो हमको भी निफ्टी में एक अच्छी सेलिंग देखने को मिलेगी। इसीलिए दोस्तों इस टाइम आपने देखा होगा कोई बहुत बड़े टारगेट मिल नहीं रहे, छोटे छोटे टारगेट में ही आपका काम बनेगा। आप सोचो कि आपको पंद्रह बीस परसेंट का रिटर्न मिले तो अभी वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मार्केट में काफ़ी ज़्यादा वोलेटिलिटी है, ठीक है। एंड दूसरी चीज़ क्या है ना दोस्तों, सारे स्टॉक्स में आपको इतनी तेज़ी अभी दिख नहीं रही है, या तो बहुत ही स्टॉक स्पेसिफिक काम करो, ठीक है। एंड कई स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ऐसे ट्रेड कर रहे हैं तो वहाँ बीच में घुसने का कोई मतलब नहीं है। तो इसीलिए दोस्तों आज जो स्टॉक लाए हैं वो हम लोग आपके लिए लेके आए हैं एंड आपको देखना चाहिए। यहाँ पे देखो सबसे पहले तो ये कल मैंने जियो फाइनेंशियल के बारे में भी एक अपडेट दिया था, आई होप आपने वो एनालिसिस देखा हो। तो देखो यहाँ से कहीं ना कहीं स्टॉक में एक जो इंपॉर्टेंट लेवल्स थे वहाँ पे ब्रेक होने के बाद में ये अगले ही जो इंपॉर्टेंट लेवल थे दोस्तों वहाँ पे ही एकदम रुका है। तो दोस्तों इसी को कहते हैं एक्सपीरियंस। जब आपको एक्सपीरियंस आएगा तो आप भी ऐसे ही लेवल्स को ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। एंड अगेन यहाँ से अगर ये नीचे गिर जाता है तो फिर ये नीचे इधर तक आता हुआ हमें दिखाई दे सकता है, ठीक है। या फिर ये जो एक लेवल है ये भी इंपॉर्टेंट लेवल है टू नाइन थ्री का, तो इसमें भी हमको ये जियो फाइनेंशियल का शेयर आता हुआ दिखाई दे सकता है। अब दोस्तों होता क्या है ना कि जैसे आप लोगों में से जो रिटेलर्स हैं, जब ऐसे ये गिरता है स्टॉक, अगर एक यहाँ बड़ी कैंडल बन जाए तो आप तुरंत एंट्री ले लोगे। तो ऐसे नहीं करा जाता है दोस्तों, वो जब हमारे सेटअप पे एंट्री बनेगी तभी एंट्री लिया जाता है, ऐसे नहीं लिया जाता है, ठीक है। अब दोस्तों जो आज के स्टॉक है उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले है RSYSTEM, ठीक है। तो इसमें हम लोग देखो डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे तो डेली टाइम फ्रेम में कहीं ना कहीं दोस्तों आप देखो स्टॉक जो है हमारा ये आईटी से रिलेटेड है। एंड देखोगे एक अच्छा यहाँ से बाउंस आया था वन आवर वो डेली टाइम फ्रेम से। एंड इधर पे भी देखोगे तो अगेन यहाँ से एक हमें एक यहाँ पे देखो इनगल्फिंग कैंडल दिखाई दे रही है। एंड दोस्तों देखो इनगल्फिंग कैंडल को हम लोग कैसे ट्रेड करते हैं, हम लोगों को सिंपली यहाँ पे इसका जो नेक्स्ट कैंडल अगर बुलिश बनता है तो वहाँ पे हमको ट्रेड लेना है एंड यहाँ पे स्टॉप लॉसेज रखने हैं, ठीक है। And minimum one is to five के टारगेट हम लोग यहाँ से प्लान कर सकते हैं। इस तरीके से हम लोग इसको ट्रेड करते हैं। बट नेक्स्ट कैंडल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, अगला कैंडल कैसा बनेगा। एंड दूसरा दोस्तों यहाँ पे हम लोग कुछ इस तरीके का भी सेटअप दिख रहा है कि एक गिरावट हुई है एंड यहाँ पे देखो एक रेंज बन रही है, तो अभी हो सकता है ये थोड़ा कंसोलिडेट करें फिर ये ब्लास्ट करे, तो इसको अपनी वॉच लिस्ट में रख लेना, ठीक है। दोनों सिनारियो मैंने बता दिए हैं। एंड अगर फिबोनाची का यूज़ करना आता है आपको तो यहाँ से देखो फिबोनाची को हम लोग भी हाई टू लो मिलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल आ रहा है फिफ्टी परसेंट का, तो ये हमारे फर्स्ट टारगेट हो जाएंगे। कई बार दोस्तों होता है क्या ना कि फर्स्ट टारगेट लोग भूल जाते हैं, मतलब जब इस तरीके का डाउन ट्रेंड होता है एंड जब यहाँ पे आप एंट्री बनाते हो मूविंग एवरेज में तो इधर से ये रिजेक्ट होकर वापस से कई बार नीचे चला जाता है, तो यहाँ पे अपने हाफ क्वांटिटी ज़रूर आपको बुक कर लेनी चाहिए, ठीक है। तो ये इस तरीके से दोस्तों इसका एनालिसिस है। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। एंड दोस्तों अगला स्टॉक है डीपी वायर्स। तो डीपी वायर्स में भी देख लो आपको काफ़ी अच्छा एक स्ट्रक्चर दिखाई देगा। देखो तो यहाँ से आप इस ट्रेंड लाइन के सारे कितनी बार यहाँ से बाउंस किया हुआ है, एंड अगेन देखो यहाँ पे भी बाउंस किया है, एंड यहाँ पे देखो मूविंग एवरेज से ये थोड़ा सा रेसिस्टेंस ले रहा है, ठीक है। तो इसको भी आप लोग अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हो। एंड अगर मैं एक ट्रेंड लाइन यहाँ से खींच देता हूँ तो आप देखोगे तो कुछ इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन आपको दिख रही होगी, ठीक है। तो इस इसमें अभी दोस्तों आ, कुछ ही दिनों में यहाँ से एक डिसीजन आ जाएगा कि स्टॉक कहाँ जाएगा। एंड ट्रेंड लाइन अगर ब्रेक होती है, मूविंग एवरेज भी साथ ही साथ ब्रेक होता है, तो ये कहीं ना कहीं एक अच्छा यहाँ से एंट्री मिल जाएगा आप लोगों को, ठीक है। तो इस तरीके से देखोगे यहाँ पे भी एक इसके एक सपोर्ट जोन है, वो भी मैं आप लोगों के लिए मार्क कर देता हूँ। अगर आप देखोगे तो इस तरीके से ये ये भी एक सपोर्ट जोन है। तो यहाँ से दोस्तों एक बाउंस देखने को मिल सकता है, तो इसको भी अपनी वॉच लिस्ट में रख लेना। एंड दोस्तों अगला स्टॉक है हमारे पास वर्धमान टेक्सटाइल का, तो इसको हम लोग वन आवर में ही स्टडी करेंगे। वन आवर में आपको देखो क्या यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आ, देखो यहाँ पे कप एंड कप वाला पैटर्न बना था, उसके बाद में ये ब्रेकआउट हुआ, फिर काफ़ी मतलब यहाँ पे चॉपी हो गया एकदम से। बट कहीं ना कहीं दोस्तों आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी कि ये मूविंग एवरेज पे ही बाउंस कर रहा है, ठीक है। एंड अगेन हमको यहाँ पे एक वन आवर के मूविंग एवरेज में आता हुआ दिखाई दिया है, तो इधर से भी खाली, लेकिन यहाँ पे दोस्तों आपको अभी इसको आ, अभी यहाँ पे आप एंट्री नहीं बनाओगे, ठीक है। जैसे ही यहाँ पे ब्रेकआउट होता है तब आप बनाना। अभी इसको आप अपनी वॉच लिस्ट में रखो क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा चौपी चल रहा है इस टाइम। तो यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि स्टॉक में थोड़ा सा वोलाटिलिटी रह जाए, क्योंकि यहाँ पे कोई मार्जिन नहीं है, इसलिए अभी एंट्री नहीं। बट हाँ, इसको ज़रूर से रख लेना, क्योंकि आगे चल के अगर यहाँ से कोई भी ब्रेकआउट आता है तो एक अच्छा पोटेंशियल ब्रेकआउट हो सकता है, ठीक है। एंड अभी यहाँ पे देखो कोई वॉल्यूम्स भी नहीं है, तो अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। एंड THYROCARE टेक्नोलॉजी, इसको भी हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे। देखो डेली टाइम फ्रेम में मैं इसको आपको ना वीकली टाइम फ्रेम में दिखाता हूँ ताकि और क्लियर हो आपको। देखो वीकली टाइम फ्रेम में कहीं ना कहीं ये एक अच्छा पैटर्न बना रहा है, ठीक है। आप देखोगे तो इस तरीके से एक आपको एक पैटर्न दिखाई दे रहा है, ठीक है, हेड एंड शोल्डर। एंड इधर पे देखोगे ये एक इसका एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है, इधर पे 200 EMA का भी रेसिस्टेंस है। एंड आप देखोगे एग्जैक्टली कैंडल ने वहीं क्लोजिंग दी है। तो दोस्तों अगर ये इसको भी आप लोग अपने पास में रख सकते हो, ठीक है। स्टैंड लाइन से देखो बाउंस करता है बराबर। एंड यहाँ से दोस्तों काफ़ी चांसेस हैं कि ये स्टॉक एक अच्छा ब्रेकआउट दे सकता है। इवन आज काफ़ी अच्छे वॉल्यूम्स भी देखने को मिले हैं। एंड दोस्तों जैसे ही यहाँ पे इसके ऊपर ये क्लोजिंग देता है एंड फिर हम यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं, या फिर थर्टीन मिनट में अगर हम लोगों को ये मूविंग एवरेज के पास में मिल जाता है, ठीक है। जैसे कि अभी क्या होगा, ये थोड़ा ऊपर जाएगा, फिर उसके बाद में लोगों को ट्रैप करके ये फिर नीचे आएगा, तो फिर तब तक ये मूविंग एवरेज यहाँ पहुँच जाएगा और फिर यहाँ से एक अच्छी एंट्री मिल सकती है हमको, ठीक है। तो अभी इसमें करेक्शन आने दो, पहले ब्रेकआउट हो जाए, इसको अपने वॉच लिस्ट में रखना, आगे आने वाले समय के लिए आपको मिलेगा। आज मैंने देखो कोई खास आपको कोई ऐसा ट्रेड दिया नहीं, क्योंकि मार्केट में काफ़ी इस टाइम अनसर्टेनिटी है। एंड वही ट्रेड हमने सेलेक्ट करे जिससे कुछ हमें सीखने को मिले। एंड आने वाले टाइम में इन स्टॉक्स में आपको एक अच्छा आ, मैं कहूँगा एक अच्छा आपको टारगेट मिल सकता है। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ में। And thank you so much for watching. So bye bye, see you, take care.